नमस्कार। मनुष्य जो कर्म यहाँ पर करता है, उसे वो सारे कर्म भोगने ही होते हैं। चलिए आज सुनते हैं श्री जयशंकर प्रसाद जी की कहानी प्रतिध्वनि। मनुष्य की चिता जल जाती है और बुझ भी जाती है, परंतु उसकी छाती की जलन, द्वेष की ज्वाला संभव है उसके बाद भी धक धक करती हुई जला करे। तारा जिस दिन विधवा हुई, जिस समय सब लोग रो पीट रहे थे, उसकी ननद ने भाई के मरने पर भी रोदन के साथ व्यंग स्वर में कहा, अरे मैया रे, किसका पाप किसे खा गया रे। अभी आसन्न वैधव्य ठेल कर अपने कानों को ऊँचा करके तारा ने वह तीक्ष्ण व्यंग रोदन के कोलाहल में भी सुन लिया था। तारा संपन्न थी, इसीलिए वैधव्य उसे दूर से ही डराकर चला जाता। उसका पूर्ण अनुभव वह कभी न कर सकी। हाँ, ननद रामा अपनी दरिद्रता के दिन अपनी कन्या श्यामा के साथ किसी तरह काटने लगी। दहेज मिलने की निराशा से कोई ब्याह करने के लिए प्रस्तुत न होता। श्यामा चौदह बरस की हो चली। बहुत चेष्टा करके भी रामा उसका ब्याह न कर सकी, वह चल बसी। श्यामा निस्सहाय अकेली हो गई, पर जीवन के जितने दिन हैं वे कारावासी के समान काटने ही होंगे। वह अकेली ही गंगा तट पर अपनी बारी से सटे हुए कच्चे झोपड़े में रहने लगी। मन्नी नाम की एक बुढ़िया, जिसे वह दादी कहती थी, रात को उसके पास सो रहती और न जाने कहाँ से कैसे उसके खाने पीने का कुछ प्रबंध कर ही देती। धीरे धीरे दरिद्रता के सब अवशिष्ट चिन्ह बिककर श्यामा के पेट में चले गए, पर उसकी आम की बारी अभी नीलाम होने के लिए हरी भरी थी। कोमल आतप गंगा के शीतल शरीर में अभी ऊष्मा उत्पन्न करने में असमर्थ था। नवीन किसलय उससे चमक उठे थे। वसंत की किरणों की चोट से कोयल कुहक उठी। आम की कैरियों के गुच्छे हिलने लगे। उस आम की बारी में माधव ऋतु का डेरा था और श्यामा के कमनीय कलेवर में यौवन था। श्यामा अपने कच्चे घर के द्वार पर खड़ी हुई मेघ संक्रांति का पर्व स्नान करने वालों की कगार के नीचे देख रही थी। समीप होने पर भी वह मनुष्यों की भीड़ उसे चींटियाँ रेंगती हुई सी दिखाई पड़ती थी। मन्नी ने आते ही उसका हाथ पकड़कर कहा, चलो बेटी, हम लोग भी स्नान करावें। उसने कहा, नहीं दादी, आज अंग अंग टूट रहा है, जैसे ज्वर आने को है। मन्नी चली गई। तारा स्नान करके दासी के साथ कगारे के ऊपर चढ़ने लगी। श्यामा की बारी के पास से ही पथ था। किसी को वहाँ न देखकर तारा ने संतुष्ट होकर सांस ली। कैरियों से गदराई हुई डाली से उसका सिर लग गया। डाली राह में झुकी पड़ती थी। तारा ने देखा कोई नहीं है। हाथ बढ़ाकर कुछ कैरियाँ तोड़ ली। सहसा किसी ने कहा, और तोड़ लो मामी, कल तो यह नीलाम ही होगा। तारा की अग्नि बाण सी आँखें किसी को जला देने के लिए खोजने लगी। फिर उसके हृदय में वही बहुत दिन की बात प्रतिध्वनित होने लगी, किसका पाप किसको खा गया रे। तारा चौंक उठी। उसने सोचा रामा की कन्या व्यंग कर रही है, भीख लेने के लिए कह रही है। तारा ओंठ चबाती हुई चली गई। एक सौ पाँच एक, एक सौ पाँच दो, एक सौ पाँच तीन बोली हो गई। अमीन ने पूछा, नीलामी का चौथाई रुपया कौन जमा करता है? एक गठीले युवक ने कहा, चौथाई नहीं, कुल रुपए लीजिए। तारा के नाम की रसीद बना रुपया सामने रख दिया। श्यामा एक आम के वृक्ष के नीचे चुपचाप बैठी थी। उसे और कुछ नहीं सुनाई पड़ता था, केवल डुग्गियों के साथ एक दो तीन की प्रतिध्वनि कानों में गूंज रही थी। एक समझदार मनुष्य ने कहा, चलो अच्छा ही हुआ, तारा ने अनाथ लड़की के बैठने का ठिकाना तो बना रहने दिया, नहीं तो गंगा किनारे का घर और तीन बीघे की बारी एक हजार पाँच रुपए में। तारा ने बहुत अच्छा किया। बुढ़िया मन्नी ने कहा, भगवान जाने ठिकाना कहाँ होगा। श्यामा चुपचाप सुनती रही। संध्या हो गई। जिनका उसी अमराई में नीड़ था, उन पक्षियों का झुंड कलरव करता हुआ घर लौटने लगा, पर श्यामा न हिली। उसे भूल गया कि उसके घर भी है। बुढ़िया के साथ अमीन साहब आकर खड़े हो गए। अमीन एक सुंदर कहे जाने योग्य युवक थे और उनका यह सहज विश्वास था कि कोई भी स्त्री हो मुझे एक बार अवश्य देखेगी। श्यामा के सौंदर्य को तो दारिद्र्य ने ढक लिया था, पर उसका यौवन छिपने योग्य न था। कुमार यौवन अपनी क्रीड़ा में विह्वल था। अमीन ने कहा, मन्नी पूछो मैं रुपया दे दूं? अभी एक महीने की अवधि है, रुपया दे देने से नीलाम रुक जाएगा। श्यामा ने एक बार तीखी आँखों से अमीन की ओर देखा। वह पुष्ट कलेवर अमीन उस अनाथ बालिका की दृष्टि न सह सका, धीरे से चला गया। मन्नी ने देखा बरसात की सी गीली चिता श्यामा की आँखों में जल रही है। मन्नी का साहस न हुआ कि उसे घर चलने के लिए कहे। उसने सोचा ठहर कर आऊँगी तो इसे घर लिवा ले जाऊँगी, परंतु जब वह लौट कर आई तो रजनी के अंधकार में बहुत खोजने पर भी श्यामा को न पा सकी। तारा का उत्तराधिकारी हुआ उसके भाई का पुत्र प्रकाश। अकस्मात संपत्ति मिल जाने से जैसा प्रायः हुआ करता है वही हुआ। प्रकाश अपने आपे में न रह सका। वह उस देहात में प्रथम श्रेणी का विलासी बन बैठा। उसने तारा के पहले घर से कोस भर दूरी श्यामा की बारी को भली भांति सजाया। उसका कच्चा घर तोड़कर बंगला बन गया। अमराई में सड़कें और क्यारियाँ दौड़ने लगी। यहीं प्रकाश बाबू की बैठक जमी। अब इसे उसके नौकर छावनी कहते थे।
आषाढ़ का महीना था, सवेरे ही बड़ी उमस थी। पुरवाई से घन मंडल स्थिर हो रहा था। वर्षा होने की पूरी संभावना थी। पक्षियों के झुंड आकाश में अस्त व्यस्त घूम रहे थे। एक पगली गंगा के तट के ऊपर की ओर चढ़ रही थी। वह अपने प्रत्येक पाद विक्षेप पर एक, दो, तीन अस्फुट स्वर से कह देती, फिर आकाश की ओर देखने लगती थी। अमराई के खुले फाटक से वह घुस आई और पास के वृक्षों के नीचे घूमती हुई एक, दो, तीन करके गिनने लगी। लहरीले पवन का एक झोंका आया, तिरछी बूंदों की एक बाढ़ पड़ गई, दो चार आम भी चू पड़े। पगली घबरा गई, तीन से अधिक वह गिनना ही नहीं जानती थी। इधर बूंदों को गिने कि आमों को, बड़ी गड़बड़ी हुई, पर वह मेघ का टुकड़ा बरसता हुआ निकल गया। पगली एक बार स्वस्थ हो गई। महोखा एक डाल से बोलने लगा, डुग्गी के समान उसका डुप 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 शब्द पगली को पहचाना हुआ सब मालूम पड़ा। वह फिर गिनने लगी, एक, दो, तीन। उसके चुप हो जाने पर पगली ने डालों की ओर देखा और प्रसन्न होकर बोली, एक, दो, तीन। इस बार उसकी गिनती में बड़ा उल्लास था, विस्मय था और हर्ष भी। उसने एक ही डाल में पके हुए तीन आमों को व्रंतों सहित तोड़ लिया और उन्हें झुकाते हुए गिनने लगी। पगली इस बार सचमुच बालिका बन गई, जैसे खिलौने के साथ खेलने लगी। माली आ गया, उसने गाली दी, मारने के लिए हाथ उठाया। पगली अपना खेल छोड़कर चुपचाप उसकी ओर एक टक देखने लगी। वह उसका हाथ पकड़कर प्रकाश बाबू के पास ले चला। प्रकाश यक्ष्मा से पीड़ित होकर इन दिनों यहाँ निरंतर रहने लगा था। वह खांसता जाता था और तकिए के सहारे बैठा हुआ पीकदान में रक्त और कफ थूकता जाता था। कंकाल सा शरीर पीला पड़ गया था। मुख में केवल नाक और बड़ी बड़ी आँखें अपना अस्तित्व चिल्लाकर कह रही थी। पगली को पकड़कर माली उसके सामने ले आया। विलासी प्रकाश ने देखा, पागल यौवन अभी भी उस पगली के पीछे लगा था। कामुक प्रकाश को आज अपने रोग पर क्रोध हुआ और पूर्ण मात्रा में हुआ, पर क्रोध धक्का खाकर पगली की ओर चला आया। प्रकाश ने आम देखकर ही समझ लिया और फूहड़ गालियों की बौछार से उसकी अभ्यर्थना की। पगली ने कहा, यह किस पाप का फल है तू जानता है? इसे कौन खाएगा बोल, कौन मरेगा बोल? एक, दो, तीन। चोरी को पागलपन में छिपाना चाहती है। अभी तो तुझे बीस चाहने वाले मिलेंगे, चोरी क्यों करती है? प्रकाश ने कहा। एक बार पगली का पागलपन लाल वस्त्र पहनकर उसकी आँखों में नाच उठा। उसने आम तोड़ तोड़ कर प्रकाश के क्षय जर्जर हृदय पर खींच कर मारते हुए गिना, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन।
उनकी प्रतिध्वनि अमराई में गूंज उठी। तो ये थी श्री जयशंकर प्रसाद जी की कहानी प्रतिध्वनि। ये हमको ये बताती है कि घृणा और विद्वेष में मनुष्य अंधा हो जाता है, लेकिन हम जो कर्म करते हैं उनका फल हमें कहीं ना कहीं प्राप्त हो ही जाता है। इसीलिए लोगों पर दया करने की प्रवृत्ति होनी ही चाहिए। फिर मिलेंगे किसी नई कथा के साथ। तब तक के लिए आप लोग इस चैनल को कृपया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।